ओके दोस्तों, आज मेरे पास यार एक खतरनाक mini PC अवेलेबल है। यस यार, प्रॉपर mini PC जिसे बोल सकते हो। बट हाँ, इसके अंदर मामला क्या है, लाइक हमने लास्ट टाइम एक बार यार mini PC ओपन किया था, बट उसका साइज यार mini PC टाइप था ही नहीं। मतलब ये देखो यार, डेल का एक रिफर्बिश पीसी है, बट हाँ आप इसको mini PC ना ही बोलो तो ठीक है, क्योंकि इसका फोम फैक्टर इवन साइज भी आप देख सकते हो काफी इनलार्ज है। इसको ओपन किया था और इसमें काफी हद तक मिली भगत की, लाइक लैपटॉप और डेस्कटॉप के किसी का रैम लगा था तो किसी का प्रोसेसर, तो प्रॉपर ये mini PC नहीं था, तो इतना खासा मजा भी नहीं आया था। बट आज मेरे पास यार प्रॉपर, जिसको आप बोल सकते हो मार्केट में अवेलेबल है, SKull Saints वालों का एक यार खतरनाक पैंथर यार mini PC, इसका नाम पैंथर इन्होंने रखा है। बाकी आज इसको यार कंप्लीटली ओपन करेंगे, inside घुसेंगे और आपको सब कुछ दिखाने वाला हूँ किस तरीके से यार mini PC में सारा कुछ सेट किया जाता है। इवन यार आज के टाइम पे हमारे पास डेस्कटॉप है इतने बड़े बड़े, पर उससे अगर कंपेयर करोगे तो ये लोग भी काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे देते हैं, बट इतने छोटे साइज में सब कुछ कैसे, रैम वैम कहाँ फिट हो रही है, इवन स्टोरेज कहाँ जा रही है, सब कुछ देखने वाले इन डिटेल। मजा टॉप लॉन्च आने वाला है भाई, क्योंकि यार स्मॉल पीसी का फैक्टर ही अलग है। यस दोस्तों, mini PC की बात ही कुछ और है, क्योंकि यार आज के टाइम पे आप देख सकते हो अपने नॉर्मल पीसी कैरी करने में मुश्किल है, बट हाँ mini PC को करा जा सकता है। साथ ही साथ यार साइज छोटा है, काम बहुत सारे निपटा देते हैं। इवन आप बड़ी बड़ी यार फाइल्स हो गई या फिर आपके नॉर्मल एडिटिंग के काम हो गए या बेसिक थिंग हो गई ना, वो आप कर सकते हो। इवन गेमिंग भी ये काफी हद तक करा देते हैं, ये भी एक खतरनाक चीज है। तो हाँ mini PC का भी अपना ही फन है, थोड़ा ट्राई आउट करते हैं, करते रहते हैं हम वैसे तो यार इसके ऊपर चीजें, बट आज बारी है भाई अंदर से मामला देखने की, कैसे सब कुछ सेट हो रखा है, मजा इन दी डिटेल आएगा। शुरू करते हैं, तो लेट्स गो। ओके दोस्तों, टाइम टू अनबॉक्स इट। अब सबसे पहले देखो यार इसका बेसिक डिजाइन तो इस तरीके का अपना आ जाता है। एक है यार हर mini PC को ओपन करने का तरीका भी अलग हो सकता है, बट यहाँ पे सिंपल इन्होंने किया क्या है, ऐसे यार हुक टाइप के दे दिए, बस इसको मेरे को यार इसकी तरफ कर देना है और मोस्टली यहाँ से हमने एक पार्ट इसका यार अनलॉक कर दिया अगर आपको बताऊं तो। तो इस तरीके से हर का अलग अलग सिस्टम रहता है। अब इसके अंदर देखो एक पार्ट ये अलग हो गया, ये कुछ अपग्रेड के लिए इन्होंने दिया था तो इसको साइड कर देते हैं। अब ये वाला इस पोर्शन आ गया, अब इसके अंदर इन्होंने यार ये कुछ दिए हैं फुट स्टेप जिसे आप बोल सकते हो, इसको मेरे को बेसिकली यहाँ से ऐसे करके हटा देना है और यहाँ से इसके अंदर देख सकते हो बेसिकली स्क्रू मिलते हैं। इन्हीं स्क्रू को मैं फटाफट से ओपन कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है यार, स्क्रू स्क्रू ओपन कर दिए। अब इसको बाहर की तरफ पुश ऑन करते हैं। अब यहाँ पे मैंने बेसिकली इसको ओपन कर दिया। अब एक वायर दे रखी है, इस वायर को मैं यहाँ से यार डिसेंबल कर देता हूँ एक सेकेंड, ठीक है। ये मैंने पूरा पोर्शन अलग कर दिया भाई साहब, तो इसको साइड कर देते हैं। And here you can see the first look of mini PC, how its interior look like. बाकी इसका इंटीरियर आप देख सकते हो यार काफी ज्यादा ओपन और यार एकदम लैपटॉप टाइप का फील दे रहा है ना। ये बेसिकली प्रोसेसर इसके नीचे होगा, इसको भी ओपन करके देख लेते हैं। बाकी हाँ, यहाँ पे आप इन डिटेल अगर देखोगे तो सबसे पहले M dot two N V M E S S D ये लोग यूज करते हैं, क्योंकि स्मॉल साइज है तो स्मॉल फैक्टर ऑफ स्टोरेज ज़्यादा सही रहेगी। तो यहाँ बेसिकली इसकी यार एस एस डी यूज करी गई है। इवन यार यहाँ जो आप यार ये पोर्ट देखते हो लाइक एच डी एम आई और ये सारे पोर्ट, ये सब ये देखो ये मदरबोर्ड से यार बेसिक तरीके से कनेक्टेड हो रखे हैं। इधर के ये अलग पोर्ट आ गए यूएसबी वाले, वो सब कुछ। तो ये इसका बेसिकली ढांचा आप बोल सकते हो। इंटीरियर में एक मदरबोर्ड है जिसके ऊपर सारी चीजें इंक्रिप्टेड करके एकदम यार मौजूदा तरीके से सेट कर रखी है, नीचे से कुछ इस तरीके से। तो काफ़ी छोटा मदरबोर्ड का साइज बेसिकली कर दिया और सारी चीज़ें उस पर इंप्लीमेंट कर दी। अच्छा प्रोसेसर अगर मैं आपको दिखाऊं तो मुझे नहीं लगता ये हमारा यार वैसा वाला प्रोसेसर होगा लाइक डेस्कटॉप और laptop type. Here you can see, मैं इसको हटाता हूँ यार इस फैन को, थर्मल पेस्ट है उसको थोड़ा सा हमें ऐसे ऐसे करके, और here you can able to see भाई ये अपना बेसिकली इसका प्रोसेसर है। और देख सकते हो यार ये ना डेस्कटॉप की तरह लग रहा है, लैपटॉप टाइप लग रहा है थोड़ा बहुत, और ये इसके ऊपर थर्मल पेस्ट जो लगी हुई थी, तो इस तरीके से ये पूरे तरीके से सेट कर रखा था। अब वापस इसको स्क्रू अप कर देते हैं। ठीक है, ये कंप्लीटली सीन था इनसाइड से, आप बोल सकते हो mini PC का, जोरदार है भाई, एकदम मजेदार। बाकी दोस्तों ये कंप्लीटली सीन था, होप सो आपको पसंद आया हो अंदर का आर्किटेक्चर और ये सब चीजें। वैसे हर mini PC का ये चीज डिफरेंट होती है, जैसे इसका अलग है, किसी का अलग होगा, तो वो वाला सिस्टम है। बट एट द एंड भाई सब कुछ को इसी तरीके से कॉम्पैक्ट करके यार जोड़ा जाड़ा जाता है। बाकी यही सीन होता है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर मार देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।